तो question number one यह है कि मैं जो हूँ non-resident हूँ और मेरे assets तो हैं लेकिन मेरी कोई income नहीं है तो मुझे tax return file करने चाहिए या मुझे previous years में tax return file करने चाहिए थी तो उसके जवाब यह है कि बिल्कुल कानून आपको बड़ा clearly बताता है कि आपने tax return file नहीं करने है तो यह first question आया और उतनी resistance जिस तरह अभी भी मिलती है उतनी ही मिली उसवर्ग भी मिली तो हमने लोगों को बताना शुरू किया कि जी well statement file नहीं करी तो बहुत सरे consultants हमें phone करके मुझे पूछते थे कि जर आप बिल्कुल ठीक कह रहे है हम भी logic समझ गये हैं जिस तरह है ताप कहा है लिकिन जब हम return file क में attributes के column में आप जाएं और attributes में residential status में जाके by default वो resident पर सेट होती है उसको जाके non-resident पर set करने तो पिर आपसे वो wealth statement नहीं बाएंगे तो मतलब आप income tax return independently file कर सेगें तो यह मज़े की बात जो बहुत सारों से आप बहुत सारे consultants को समझ आगी है वरना आज जो नए consultants आरे market में वो ही अविट्यों देखके वो भी समझ आगे और section 114 में वो लोग जो section में fall नहीं करते उनको भी return file करने की जरूरत नहीं है लिकिन आज हम जो है ना focus wealth statement में तो उसका answer यह है कि इस साल tax year 2025 में जब आप property purchase करेंगे तो आप seller और buyer के दर्म्यान जो भी कीमत है होगी market की वो तो होगी लेकिन FBR वाले एक certain value से आपसे advance withholding charge करेंगे advance income tax charge करेंगे section 236K के लिए question number 2 के वाले से हम बात करें कि आपसे advance deduction होगी tax की आपकी property की fair market value के हिसाब से fair market value को income tax law कहता है वो value जो FBR ने set की आपको पता होगा कि immobile property की ज्यादा तर शेरों में FBR ने commercial भी और residential property की उन्होंने value set की वी है और उसके faulty है और इसमें हम पहले भी प्रोग्राम कर चुके है कि वो हर वो शक्स जिसको फिर text act में आना पड़ जाता है उसको वो non-filer समझते हैं जबकि non-filer वो होता है चाहे वो resident हो या non-resident हो दोनों cases में non-filer वो है जिसकी Pakistan source income है और वो return file नहीं करेंगे non-filer है और मैं यह बता रहा हूं कि अगर आप non-filer है PR की approach के बतावी क्योंकि आप सिस्टम में आ रहे हैं first time तो आप से charge किया जाएगा अगर property की value पांच करोड से कम है तो आप से 12% withhold किया जाएगा advanced tax 3% और 6% के मकाबले में यानि active और late filer के मकाबले में आप से double 12% charge किया अगर आप जो property खरीद रहे हैं वो पाच करोड से ज्यादा है और 10 करोड से कम है यानि कि ये बात सुनके अनवर साब कहते हैं कि okay I will become filer to save tax अब फाइलर बन जाएंगे to save tax अब उन पर 3% लगेगा आपके 6% लगेगा इस पे मैं अभी से बता देता हूं कि late filer वो होता है ज अनवर साब के लिए मैं ये fight करूँगा कि अनवर साब पर 3% ही लगना चाहिए कि अगर आप स्टूडेंट थे और आपकी जॉब हुई है फर्स्ट यह और आपको फैमिली सपोर्ट करें कोई प्रॉपर्टी खरीदने के लिए या आपकी जॉब इतनी अच्छी हुई है कि आपके पास फर्स्ट यह में हूँ पैसे आये हैं कि आप डाउट पेमेंट कर स करें इंस्टॉल्मेंट पे भी तो घर गाड़ी वगरा मिलता है तो इसमें आपका तो कोई कस होनी है आप तो लेट फाइलर नहीं हुआ आप आप जॉब मार्केट में आए आप आप आईरस पर रिजिस्टर होएं यह रेजिटेट लोगों की बात करना तो यह जो लेट फ